इन्दोर की स्वर्वेणू गुरुकुल संस्था द्वारा देश के प्रसद्ध वासुरी बादक, पंडित हरी प्रसाद चोड़स्या को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड और शास्त्रे गाय का बेगम परवीन सुल्ताना वा अभिनेत्री सांसद हेमा मालेनी को स्वर हरी सम्मान से नवाजा जाएगा कारिक्रिम के संयोजक एवं संस्था स्वर्वेणू गुरुकुल के निदेशक पंडित संतोश संत ने बताया है कि रविवार 19 दिसंबर 2021 को शान 7 बजे लाभ मंडपम अभै प्रशाल परिसर में आयोजित इस प्रतिष्ठा समारों में प् हेट कर सम्मानित करेंगी कारिक्रम की अध्यक्षता लोकसभा की पूर्व अध्यक्ष सुमित्र महाजन करेंगी उस्ताद अलावदीन खांक कला एवं संगीत अकादमी के निदेशक जैनत भिसे पुलसायुक्त हरी नागाइन चारी मिश्र और वरिष्ट पत्रकार किया और वेडुका गुरुकल है इसको वेडुका गुरुकल हम लोग इंटिक्रोडीस करेंगे उज् उसके लिए हमने आमंत्रित किया है चूंकि वह बहुत बड़ा नाम है पूरे विश्व के लिए हमने इसलिए उनके नाम से भी एक पुरसकार शुरू किया इस साल से स्वरहरी सम्मान और स्वरहरी सम्मान नृत्यक एक शेत्र में हिमा जी को दे रहे हैं क्योंकि हिमा जी सिर् वेरी मच वेरी गुड लेजेंड आफ भरतनाट्यम और कथक कथक और भरतनाट्यम की बहुत बड़ी कलाकर है इसलिए हम उनको यह पर पुरसकार दे रहे हैं परविन सुल्तानाजी तो अपने आप में एक मिसाल है इसलिए उनको भी हरी स्वर हरी संबान ये दे रहे हैं और गुरुजी को हम क्या दे सकते हैं हमारा एक जीवन भी बहुत कम है परन्तु हम से एक छोटी सी फूल की पंखड़ी समझ लिए तो उनको स्वर विनों की तरफ से जीवन गौराव संबान हम दे रहे हैं कर आप सब लोग आईए और बहुत आनंद उठाईए इस दोरान और आगे लेके जाना है अभी तो मैं पांच साल के बादी आई हूं यहां पर लेकिन मैं एक बाद जरूर कहूंगी हम अलवा शहर में और यहां पर लोग जो सुनते हैं बहुत अच्छे सुनकाल होते हैं खास करके यहां के जो ओरीजिनल ट्रडिशनल लोग होते हैं वह अ जास्तिय संगीत का जो धरोहर है वो कभी कोई किसी में आज तक नहीं खिलाया ना वो हिल सकता है इंदूर के लोग बहुत अच्छे हैं मैंने यह देखा है बहुत बड़े दिलवाले होते हैं और बहुत अच्छे लोगों को संमान्द करते हैं प्यार करते हैं यह सबसे वहीं हरी प्रसाद चौर्शिया ने कहा है कि मालवा में पैसा बहुत है सबसे अच्छा गुरुकुल इंदूर में बनी का साथ ही उन्होंने मंदिरों के लिए कहा है कि अगर मंदिर हटा देंगे तो देश की संस्कृती और धरोहर हो जाएगी